Hello my dear friends, welcome to our channel iaspcspossibly। I am Prem Kumar. और देखिए इस वीडियो से हम लोग Medieval History आपको स्टार्ट करने वाले हैं। Ghatna Chakra का हम लोग एमसीक्यू फॉर्मेट में देखेंगे। थ्योरी आप लोग को पढ़ लेना है ये सब, और फिर ये जैसे कुछ जैसे क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे उसके अकॉर्डिंग आप लोग रिवर्स इंजीनियरिंग जिसको बोला जाता है, आप उसके अकॉर्डिंग इसको कॉन्सेप्ट को समझते जाएंगे। और देखिए यहाँ पे हम लोग थोड़ा फास्टिंग करने का प्रयास करेंगे, आप लोग वीडियो को पॉज कर करके आंसर सोच कर और फिर देने का प्रयास करेंगे, इससे आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। थ्योरी आप लोग पढ़ लीजिएगा। देखिए first of all, if you are new to my channel, please subscribe this channel. It's my humble request to like this video and, uh, share this video to your friends. देखिए एंशिएंट हिस्ट्री का हम लोगों ने डाल दिया है ये Ghatna Chakra, आप लोग प्लेलिस्ट में जाइएगा तो या आपको आई बटन में मिल जाएगा। मॉडर्न इंडिया का भी डाल दिया हम लोग, हिंदी में है, और मॉडर्न इंडिया हिस्ट्री वाला जो है आपको इंग्लिश में भी हम लोग लेकर आएंगे। इकोनॉमिक और इन्वायरमेंट का भी डाला हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, और फिजिक्स का भी डाला हुआ है, बायोलॉजी लेकर आने वाला है। Let's start. First question, Hazrat Muhammad the prophet was born in the year. तो हजरत मोहम्मद जो ये आपको प्रोफेट थे, उनका जन्म कब हुआ था? 570 एडी में हुआ था। इसको याद ही करना पड़ेगा, नो एनी ऑप्शन, मतलब कि कोई आपके पास इसके अलावा ऑप्शन नहीं है। देख सकते हैं कहाँ पे, मक्का, मक्का के अरबियन सिटी में, अरब सिटी में हुआ था, और इनको होली प्रोफेट बोला जाता है। 632 एडी में डाइट किए हैं। मक्का कहाँ है? तो अभी हम लोगों ने बोला कहाँ पे है मक्का, तो अरबिया के सिटी में है, सऊदी अरब। ठीक है, यहाँ देखिए हिंदू शब्द का reference the people of Hind, मतलब कि जो इंडिया है उसको हिंद बोला जाता था, उसके लोगों को हिंदू बोला जाता था। ये फर्स्ट किसके द्वारा ये बोला गया था? अरब के लोगों के द्वारा ही बोला गया था। सप्त सिंधु देख सकते हैं, ऋग्वेद भारत ही डिफाइंड है सप्त सिंधु, और ऋग्वेद में यह मेंशन है। और यहाँ पे देख सकते हैं इन्वेडर जो लोग आए थे उन्हीं लोग ये इंडस रिवर के नाम पे हिंदू, सिंधु हिंदू बोलने लगे, ये चीज़ है अरब के द्वारा। नेक्स्ट है according to Chachnama what was the capital of Indus country in the six and seventh century. तो देखिए ये इंडस कंट्री मतलब ये इंडिया कंट्री के बारे में, सॉरी ये इंडस सिंधु कंट्री के बारे में पूछ रहा है। तो चचनामा के अकॉर्डिंग कहाँ था? तो देख सकते हैं ये चचनामा के अकॉर्डिंग अरोड था। ये चच का स्टोरी है चचनामा में, ठीक है। और ये देख सकते हैं यहाँ पे पर्सिया में लिखा हुआ है, इसको भी थोड़ा सा देख सकते हैं। जो सिंध का राजा था, राजा चच, उसके मतलब कि यहाँ पे नाम लिया गया था। उसका बेटा दाहिर, I think Dahir के नाम आप लोग सुने होंगे, और जो मोहम्मद बिन कासिम के अगेंस्ट में लड़ा था, खड़ा हुआ था, ठीक है। इंडस कंट्री का ये अरोड था, इसको याद रखिएगा। फर्स्ट मुस्लिम अटैक इंडिया में कब हुआ है दोस्तों? दे देखिए ये सबसे पहला 711 और 712, जिसमें भी मतलब कि थोड़ा सा कंफ्यूजन आता है, तो यहाँ आप देख सकते हैं सबसे पहले ये 711 या 712 वाला सफल माना जाता है, लेकिन उससे पहले भी एक हुआ हुआ है। देख सकते हैं दाहिर, सिंध का जो राजा था दाहिर, वो मोहम्मद बिन कासिम से लड़ा, जो कि फर्स्ट मुस्लिम इन्वेडर था, दाहिर को हराने वाला, ठीक है। और सिंध के यहाँ मतलब कि आपके जो देखिए ये इंडिया मान लीजिए है, यहाँ पे होता था, तो यहाँ पाकिस्तान होता था, तो यहाँ सिंध वाला जो एरिया था, सिंध पाकिस्तान, तो वहाँ पे अटैक किया था, ठीक है। या पाकिस्तान में अब सिंध वाला एरिया ये दाहिर को मार दिया था। देखिए यहाँ पे एग्जैक्ट डेट को लेकर ये है, जैसे हरिचंद वर्मा के अकॉर्डिंग ये सात सौ बारह एडी है, तो जो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आएगा उसके अकॉर्डिंग मारिएगा, ज़्यादा चार सौ ग्यारह वाला माना जाता है। मोहम्मद बिन कासिम कब ये जीता है, कॉन्कर्ड किया है, तो सात सौ बारह एडी में। देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन है, ये असर्शन रीजन इस बार तो यूपीएससी में भी बहुत ज़्यादा मतलब कि ये गेम किया था, तो इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है फ्रेंड। इस तरह का क्वेश्चन आपको बीपीएससी में भी देखने को मिल सकता है, यूपीएससी वगैरह स्टेट पीसीएस में। Turkish invasion on India were successful, देखिए तुर्की का जो आक्रमण हुआ क्या सक्सेसफुल हुआ, और क्या no political unity in North India, क्या मतलब उत्तर भारत में, मतलब मान लीजिए ये इंडिया बनेगा तो उत्तर भारत में जो एकता की कमी थी क्या उसी के कारण ये टर्किश जो आक्रमण हुआ ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ? तो सही बात है, लोग के पास एकता नहीं था उस समय, तो टर्की से जो लोग आक्रमण करते थे तो वो आपको सफल हो जाता था। तो ये दोनों ऑप्शन ट्रू है, और जो R is the correct explanation, ये जो रीजन है वो असर्शन का मतलब कि यही एक्सप्लेनेशन करता है, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं आप लोग। वीडियो को पॉज पर करके ये आंसर देने का प्रयास करिए। देखिए जैसे फर्स्ट मुस्लिम इन्वेडर कौन है, आप लोग वीडियो पॉज करिए आंसर दीजिए, तो कौन था, मोहम्मद बिन कासिम, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये सब पढ़ सकते हैं, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। फर्स्ट मुस्लिम इन्वेडर इंडिया का कौन था, तो देखिए कौन था, ये अरब के लोग ही थे, और गो, गोरी या गोरिड्स, ये गजनी, ये सब का भी बारे में आगे आपको मिलेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे देखिए मोहम्मद बिन कासिम कहाँ का था, तो अरब एक मतलब कि रूरल था, ठीक है, ये देख सकते हैं। वो भेजा गया था किसके द्वारा, वहाँ के खलीफा अल वालिद के द्वारा। Who among the following was the founder of Ghaznavi dynasty, तो गजनवी डायनेस्टी का जो है ये आपका फाउंडर अल्पतगीन है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, Khorasan and parts of India Iran were ruled by Samanids, Samanids जो कि ईरानियन हुआ करते थे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका गजनवी डायनेस्टी को देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है जो कौन स्थापित किया है, यहाँ देख सकते हैं अल्पतगीन, ये एक तरह का स्लेव था, मतलब कि तुर्की का गुलाम था, ये देख सकते हैं। Chandel king was not defeated by Mohammad Ghaznavi, कौन ऐसा मतलब कि मोहम्मद गजनवी देखिए आया, कब आया है, तो ये दस सौ पच्चीस छब्बीस में आया है, सोमनाथ पे अटैक करेगा। और ये किसको नहीं हरा पाता है, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग विद्याधर जो थे उनको ये हरा नहीं पाया है, चंदेल राजा थे, ठीक है, बहुत ही फेमस है। और मोहम्मद गजनवी का दस सौ उन्नीस सौ बीस के आसपास अटैक हुआ था। तो देख सकते हैं सेंट्रल इंडिया में जो मध्य भारत है वहाँ पे ये राज करते थे। उनका जो कैपिटल सिटी था खजुराहो था, खजुराहो का मंदिर भी आप लोग ये फेमस सुने होंगे, जो बाद में महोबा में इनका कैपिटल शिफ्ट हो गया था, ठीक है। Mohammad Ghazni invaded India seventeen time, क्या सत्रह बार अटैक किया था, तो ये गजनवी का, गजनी का ये मतलब अटैक माना जाता है सत्रह बार। और क्या वो परमानेंट मुस्लिम एम्पायर यहाँ पर स्थापित करना चाहता था? देखिए वो अगर परमानेंट स्थापित करना रहता मतलब कि अपना एम्पायर, तो ये सत्रह बार अटैक क्यों करता, दो बार तीन बार जैसे ही जीता उसी समय ये स्थापित कर लेता, तो ये तो नहीं करना चाहता, तो वो लूटता था, सामान लेकर चला जाता था, जैसे मंदिर वगैरह को लूटता था। तो यहाँ पे पहला सही है लेकिन दूसरा गलत है, आर फॉल्स है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये गजनवी जो है अपने फादर को ये किया, सक्सेस किया और यहाँ पे देख सकते हैं सत्रह बार अटैक किया नौ सौ निन्यानवे से दस सौ सत्ताईस एडी के आसपास। सबसे ज़्यादा वो वेल्थ को लूटने आता था। यहाँ देख सकते हैं कोर्ट हिस्टोरियन कौन था? मोहम्मद गजनी का। तो ये उतबी था, इसका नाम याद रखिएगा, ठीक है। और तीन पर्सन को ये मोहम्मद गजनवी के मतलब कि दरबार में थे, फिरदौसी जिन्होंने शाहनामा लिखा था, ठीक है। होमर ऑफ ईस्ट इनको बोला जाता है, ये भी क्वेश्चन है। अल-बिरूनी जो कि तहकीक के हिंद लिखे हैं, ठीक है। और उतबी जो कोर्ट हिस्टोरियन है, ठीक है। ये किताबुल हिंद यामिनी और तर्की से यामिनी लिखता है, इसको याद रखिएगा। देखिए Ferishta author of Shahnama was associated with court of, देखिए फरिश्ता नहीं फिरदौसी होना चाहिए, और तब ये इसका आंसर आपको मोहम्मद गजनवी के काल में हो सकता है, और ये शाहनामा के द्वारा लिखा जाए, ठीक है। फिरदौसी, फिरदौसी अगर रहता तो जाकर हो जाता है, शाहनामा के लिखे हैं। लेकिन यहाँ पे अगर फरिश्ता लिखा है तो ये एक तारीख है, फरिश्ता ये है, इसको लिखने का काम यहाँ देख सकते हैं। फरिश्ता ने लिखा है एक ये बुक तारीख है फरिश्ता, उसका मोहम्मद कासिम फरिश्ता पूरा नाम था, ये देख सकते हैं, याद कर लीजिए इसको भी, कहीं पूछ लिया जाए। शाहनामा के लेखक कौन है? फरिश्ता, सॉरी फिरदौसी। यहाँ पे देख सकते हैं सेवेंटी नंबर, कौन ऐसा फेमस हिस्टोरियन था जो कि इंडिया को भेंट किया मोहम्मद गजनवी के साथ? तो यह अल-बिरूनी था। अभी हम लोग देखा हमें ये फिरदौसी, अल-बिरूनी और उतबी, ठीक है, ये आप लोग पढ़ सकते हैं थोड़ा सा। अल-बिरूनी इंडिया में कब आया था? तो वही दस सौ समथिंग उन्नीस बीस में, तो एलेवन सेंचुरी एडी हो जाता है। जैसे मान लीजिए अभी 2023 चल रहा है तो इक्कीसवीं शताब्दी चल रहा है, ये ध्यान रखिएगा। Which scholar came to India with Mohammad Ghazni, तो ये फिर से रिपीटेड है, अल-बिरूनी आया था उनके साथ, गजनी के साथ। देखिए पहले कासिम आया, फिर गजनी आया, फिर गोरी आएगा, गोरी यही पृथ्वीराज चौहान के साथ लड़ेगा, ये आगे देखेंगे। अल-बिरूनी के बारे में कौन सा करेक्ट नहीं है? स्कॉलर सेकुलर ऑथर था क्या? ये राइटिंग इसका इंडिया से इन्फ्लुएंस था क्या? संस्कृत स्कॉलर था क्या? ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सपर्ट था, तो ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सपर्ट भी था, संस्कृत भी जानता था और इंडिया के राइटिंग से भी इन्फ्लुएंस था, लेकिन ये सेकुलर ऑथर नहीं था, ये धर्मनिरपेक्ष नहीं था, ये थोड़ा सा उन्हीं के गजनी के मतलब कि इन्फ्लुएंस होकर लिखता था, ठीक है, ये पढ़ सकते हैं आप लोग। सिंपैथिक डिफरेंस नहीं दिया है, नॉट ए सेकुलर राइटर, ठीक है, याद रखना। फर्स्ट मुस्लिम जो कि पुराण को स्टडी करेगा कौन था? तो पुराण को स्टडी करने वाला अल-बिरूनी था। ये कौन था? अल-बिरूनी के बारे में था, पुराण को स्टडी किया था अल-बिरूनी ने, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन सा ये राजा है जिसने सिल्वर कॉइन्स को जारी किया, मतलब इशू किया, उसमें भी एक साइड में क्या है कि संस्कृत लीजेंड लिखा रहेगा संस्कृत में, ये मान लीजिए इसमें कुछ संस्कृत में लिख दिया है हम कुछ करके, और दूसरे साइड में जो है आपको उसके अपने लैंग्वेज पर्सिया वगैरह में लिखा हुआ है। तो ये कौन था? तो मोहम्मद गजनी था। अभी गोरी नहीं आया, गजनी का चल रहा है काम, ठीक है।
अरबिक में लिखता था, सॉरी मैंने पर्सिया आई थिंक बोल दिया, अरबिक और एक साइड संस्कृत में रहता था। देखिए यहाँ पे सेंट्रल एशिया का कौन ऐसा रूरल था जो कि नॉर्थ इंडिया को ग्यारह सौ बानवे में जीता है। अब देखिए ये दस सौ उन्नीस से छब्बीस ये सब खत्म हो गया, अब गजनी का अब आएगा गोरी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए गोरी आ रहा है साहब शिहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी, और ये ग्यारह सौ बानवे में यहाँ पे देख सकते हैं आएगा और फर्स्ट अटैक करेगा। ग्यारह सौ पचहत्तर में मुल्तान पे करता है, लेकिन वो उस समय देखिए यहाँ पे और ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान के साथ लड़ता है पहला तराई का युद्ध, तो उसमें हार जाता है। लेकिन सेकेंड बैटल में क्या करता है कि पृथ्वीराज चौहान को ये हरा देता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इसके बारे में कहानी भी आप लोग सुने होंगे, अंधा हो जाते हैं ये वगैरह, तो मत चुको चौहान, ये सब कहानी आप लोग सुने होंगे, तो ये चीज़ है, ठीक है। तो मोहम्मद गोरी को फर्स्ट टाइम किसने हराता है, तो भीम द्वितीय जो है, देखिए मोहम्मद गोरी यहाँ पे जो गुजरात के राजा हैं भीमदेव द्वितीय, वो हिंदू रूलर हैं और सोलंकी डायनेस्टी से ये रिलेट करते हैं। और उन्होंने क्या किया, देखिए यहाँ पे इनका काम क्या है, वो उनकी माता नैका देवी के संरक्षण में एक शासन करते थे और मेजर डिफीट किए थे। और उसके बाद ये गुजरात साइड में अटैक भी नहीं किया गोरी कभी। और मोहम्मद गोरी डिफीट किया जयचंद्र को, किसमें, जयचंद और चंदावर, नाम मिलता जुलता है, उसके ट्रिक से याद कर लीजिए। ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था राजा जयचंद और ये मोहम्मद गोरी के बीच में। ग्यारह सौ इक्यानवे में तराई का प्रथम युद्ध पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी, बानवे में यही सेकेंड उन्हीं के बीच में, लेकिन इसमें गोरी जीत जाता है, ठीक है। मॉडर्न फिरोजाबाद में है ये Chandawar. Which one of the following kings was defeated by Muhammad Ghori in the battle of Chandawar, तो वही सेम है राजा Jayachand. Who had Muhammad Ghori defeated in ग्यारह सौ चौरानवे in the battle of Chandawar, तो सेम है राजा जयचंद। बैटल ऑफ बैटल जो कि फाउंडेशन मुस्लिम डिनोमिनेशन इंडिया में स्थापित कर देता है, तो ये सेकंड बैटल जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया ग्यारह सौ बानवे में तराई का दूसरा युद्ध, जिसमें कि गोरी पृथ्वीराज चौहान को हरा देता है और मुस्लिम शासन का यहाँ पे स्थापना करता है। देखिए इसमें क्या है ना कि इसके साथ जो है आया हुआ रहता है ये मोहम्मद गोरी के साथ, ये कौन आया रहता है आप लोग जल्दी से कमेंट करिए। यहाँ पे नॉर्थर्न इंडिया में यह स्थापित कर लेता है। देखिए यहाँ पे ये जो तीन चार नाम दिया हुआ है इसको सजाना है आपको, कौन कब आया है, ठीक है। तो देखिए तैमूर आई थिंक तेरह सौ अंठानवे के आसपास में आता है, इसको आप लोग एक बार चेक कर लीजिए, तेरह सौ अंठानवे में आया है तैमूर। और ये गेंगिस खान देखिए, मोहम्मद गजनबी, गजनबी तो गजनी, ये कब आया था, दस सौ पच्चीस छब्बीस के आसपास, उन्नीस बीस में, छब्बीस बीस याद कर सकते हैं सोमनाथ का अटैक से। और यहाँ पे देख सकते हैं गेंगिस खान, यहाँ पे देखिए Genghis Khan attack halted after death of Khwarazm Shah बारह सौ इक्कीस में, ये गेंगिस खान जो है बारह सौ इक्कीस में किया है। तो ये देख सकते हैं कि इसमें जो है पहला दो नंबर पे आएगा, तो इसमें सबसे पहला मोहम्मद गजनवी ये आंसर हो जाएगा। और उसके बाद ये मोहम्मद गोरी गजनवी के बाद आता है ग्यारह सौ बानवे में, और यहाँ पे ये गेंगिस खान बाद में आता है, और उसके बाद में तैमूर आता है। तैमूर किसके शासनकाल में अटैक करता है, नसरुद्दीन महमूद था क्या, कमेंट बताइए। चंगेज खां किसके काल में करता है उसको भी बताइएगा आप लोग।
ठीक है, देखिए coins of each Muslim ruler bear an image of Devi Lakshmi. Lakshmi Devi का ये सिक्का पे मतलब उनका एक पिक्चर बनाकर जारी किया था। तो गजनवी तो संस्कृत में एक साइड में लिखता था, एक साइड में अरबिक में, लेकिन ये लक्ष्मी की एक साइड में कौन करता था? गोरी करता था। ठीक है, और एक साइड में कलमा जो है ये अरबिक में इंस्क्राइब रहता था, मुस्लिम लोगों का कलमा आप लोग जानते ही होंगे। Mohammad Ghori granted first iqta in India to, Mohammad Ghori को फर्स्ट इक्ता एक किसको दिया? कुतुबुद्दीन ऐबक। यही दिल्ली सल्तनत का स्थापित करेगा आगे चलकर। अभी देखते हैं हम लोग। देखिए ग्यारह सौ बानवे में ये पृथ्वीराज चौहान के साथ सेकंड बैटल ऑफ तराई में जीत जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक उसका गुलाम था और इसके गुलामों का गुलाम किसको बोलते हैं आप लोग बताइए, स्लेव ऑफ स्लेव्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं which slave of Muhammad Ghori conquered Bengal and Bihar. Bengal और बिहार, बिहार को कौन जीतता है? वो भी गोरी का ही एक गुलाम था, तो ये बख्तियार खिलजी था। यही बख्तियार खिलजी है जो कि आपको नालंदा महाविहार को जलाता है और एक तरह से विध्वंस कर देता है और बिहार पे अपना स्थापना भी करता है। तो ये चीज़ आप लोग देख सकते हैं। और जो अभी हम लोगों ने कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में देखा वो दिल्ली सल्तनत में यहाँ पे आप लोग पढ़िएगा तो वो स्थापित करता है बारह सौ छः सौ बारह सौ नब्बे ईस्वी। देखिए इसमें एक ट्रिक है, गुल खिल तू सौ लो, गुल खिल, गुल खिला या गुल खिल तू मतलब तुम सौ रुपये लो या सौ लो। तो ये हो गया गुलाम वंश, स्लेव वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश। तो इस तरह से आप लोग ट्रिक बना के याद कर सकते हैं। जैसे मुगल का है Bhajsa, V H A J S A, तो ये बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। ट्रिक से याद रखिएगा, कंफ्यूजन नहीं होगा कौन बाबर है कौन हुमायूं है, इस तरह से। और इसमें भी तो इस तरह से ट्रिक बना लीजिएगा आप लोग। देखिए यहाँ पे फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। थ्योरी आप लोग पढ़िएगा, वीडियो को पॉज करके ये आंसर देखे बिना आप लोग बताने का प्रयास करिएगा। स्लेव डायनेस्टी का फाउंडर संस्थापक कौन माना जाता है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को माना जाता है। फर्स्ट रूलर स्लेव डायनेस्टी का कौन था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये बारह सौ छः से बारह सौ नब्बे तक गुलाम वंश चलता है। और ये कुतुबुद्दीन ऐबक जब ये स्थापित करता है ये दिल्ली में अपना सल्तनत, तो इसका राजधानी कहाँ रहता है कमेंट में जल्दी से आप लोग बता दीजिए। और ये मोहम्मद गोरी का एक स्लेव रहता है। ये बाद में यहाँ पे मतलब कि इसका लाहौर में ये राजधानी रहता है, दिल्ली बाद में शिफ्ट होता है। किसके काल में शिफ्ट होता है ये बताइए जल्दी से, क्या यहीं शिफ्ट करता है या इल्तुतमिश करता है? देखिए यहाँ पे ये सब आप लोग पढ़ लीजिएगा। Which sultan of Delhi Sultanate known as Lal Baksh. Lal Baksh के नाम से किसको जाना जाता है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक क्यों जाना जाता है? लाल बख्श इसलिए बोला जाता है ना, ये बहुत ज़्यादा मतलब दान वगैरह करता था। यहाँ देख सकते हैं first Muslim ruler of India था जो कि कैपिटल को दिल्ली में, ये rule from his capital in Delhi. ठीक है, उसके शासन में हसन निजामी, फके, मुदब्बिर ये लोग थे। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। लाहौर से दिल्ली में ही लाया था। कुतुब मीनार का स्थापना यहीं करवाया था, अढ़ाई दिन का झोपड़ा और मॉस्क बनवाया था, कुतुब इस्लाम मॉस्क। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और कुतुब मीनार किसके ये याद में बना है, इसको जल्दी से बता दीजिए। कंप्लीट कराया था इल्तुतमिश ने, बाद में इसमें फिरोज शाह तुगलक का भी योगदान है, कमेंट बताइएगा। अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्या था? तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा एक, एक तरह का मस्जिद था, तो ये आप मस्त देख सकते हैं। देखिए ये कौन ऐसे जो है जो कंट्रीब्यूट नहीं किया कुतुब मीनार के मतलब कि बिल्डिंग में, उसको बनाने वगैरह के क्रम में। तो देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक तो इसका मतलब कि फाउंडेशन ही स्टोन बनवाता है, करवाता है। इल्तुतमिश इसमें नया मतलब कि एक मंदिर बनवाता है। फिरोज शाह तुगलक जो है इसको रिपेयरिंग कराने का काम करता है, लेकिन गियासुद्दीन तुगलक का इसमें कोई योगदान नहीं है, ये पढ़ लीजिएगा आप लोग। कुतुब मीनार में ये जो कुतुब मीनार है किसके मतलब कि याद में बना है, तो देख सकते हैं थ्री स्टोरी इल्तुतमिश बनवाया था, फाउंडर है ये कुतुबुद्दीन ऐबक, और तीन स्टोरी ये बनवाया इल्तुतमिश। फिरोज शाह तुगलक के द्वारा यहाँ डैमेज जो था उसको ये करवाया गया, रिपेयरिंग वगैरह। और दो फ्लोर को भी आई थिंक कि फिरोज शाह तुगलक बिल्ड करवाया था। बख्तियार काकी थे क्या उनके याद में बनाया गया था, कमेंट बताइएगा आप लोग। कुतुबुद्दीन ऐबक का कैपिटल कहाँ पे था? तो लाहौर में था, ठीक है। इनिशियली लाहौर से शासन किया, बाद में ये दिल्ली में भी ले गया, तो उस तरह से ध्यान रखिएगा। How did Sultan Qutubuddin Aibak die, कैसे मरा? तो ये घोड़े पे चौगान खेलते हुए मर गए थे, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। He died after a fall from his horse playing Chaugan, Chaugan खेलते हुए ये आपको घोड़े से गिरे और मर गए। उनको लाहौर में दफनाया गया था अनारकली बाजार में। देख सकते हैं किसने Delhi as the capital of Sultanate के रूप में ये स्थापित किया था। तो कुतुबुद्दीन ऐबक तो लाहौर से शासन करते थे और दिल्ली में बाद में ले गए, लेकिन एक तरह से दिल्ली को मतलब राजधानी के रूप में अच्छा से इस्टेब्लिश करने में इल्तुतमिश का ही योगदान है। ये बारह सौ दस से छत्तीस तक रहते हैं। इल्तुतमिश फर्स्ट ये रियल टर्किश था सुल्तान, जो कि आपको यहाँ पे दिल्ली में अपना और अभी सिल्वर चलाया था, कॉपर करेंसी भी चलाया था, ठीक है। ये सब आप लोग देख लीजिएगा थोड़ा सा। देखिए who was the first sultan of Delhi who introduced regular coins and declared Delhi as the capital of his empire. तो दिल्ली को मतलब कि रेगुलर कैपिटल भी घोषित कर दिया और यहाँ पे आप देखिएगा तो रेगुलर कॉइन भी चालू किया था, तो इल्तुतमिश ही था। Which one of the following was the capital of Sultanate during reign of Iltutmish, तो ये दिल्ली में रहा और लाहौर में था कुतुबुद्दीन ऐबक के समय में। Who among the following sultan of Sultanate was the first to shift his capital to Delhi, Delhi में शिफ्ट करने वाला तो इल्तुतमिश ही था। और who was the first Muslim ruler of Delhi, तो दिल्ली का पूछ रहा है, तो ये इल्तुतमिश अगर ये पूछा कि मतलब कि स्टेब्लिश कौन किया था दिल्ली सल्तनत, तो कुतुबुद्दीन ऐबक होगा। तो इस तरह से आपको याद रख लेना थोड़ा सा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप लोग ये कर लेने का प्रयास करिएगा इसमें से वीडियो को पॉज करके। ये स्लेब ऑफ स्लेब, गुलामों का गुलाम किसको कहा जाता है? तो इल्तुतमिश को बोला जाता है। क्यों? क्योंकि गोरी का गुलाम कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। और कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था इल्तुतमिश। तो एक, एक दो मतलब जैसे बेटा और बेटा का बेटा पोता, तो इस तरह से ये है, ध्यान रखिएगा इसको।
और बीपीएससी वाले ध्यान देंगे कि बख्तियार काकी, सॉरी ये बख्तियार खिलजी का नाम, ये first women ruler medieval India की कौन थी? रजिया सुल्तान थी। देख सकते हैं ये 1236 से 1240 चार साल तक शासन कर पाई है। यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट फीमेल रूलर थी, बहुत इनको मतलब कि सामना करना पड़ा लोगों का ये पेट्रियार्कल सोसाइटी को लेकर। तो यहाँ पे देख सकते हैं इनको मारने में बहुत ज़्यादा मतलब कि ये षड्यंत्र किया गया था। ये पढ़ सकते हैं अल्तुनिया का शासक होगा और ये सब इसमें दिया हुआ। Mongol invader Genghis Khan north west frontier of India पे आया था, इल्तुतमिश के काल में आया था। तो यही 1200 समथिंग हो जाएगा, इक्कीस के आसपास। चेजिंग वो जो है देखिए जलालुद्दीन मंगबर्नी को मतलब कि चेस करते हुए पीछे पीछे करते हुए आया था, ठीक है। Iltutmish dare not risk the invasion by a dangerous and furious invader less Genghis, तो उसने इसको मतलब कि शरण नहीं दिया मंगबर्नी को, ठीक है। Which Sultan of Delhi was a contemporary of Mongol leader Genghis Khan, तो इल्तुतमिश था गेंगिस खान के, सेम रिपीटेड है। In which region Mongols were seen on the banks of Indus river first time, तो फर्स्ट टाइम इल्तुतमिश के काल में आए थे, लेकिन ये इल्तुतमिश ने ये मंगबर्नी का सहायता नहीं किया तो वो फिर लौट गए थे। Mongol under Genghis Khan invaded India during the region of, तो इल्तुतमिश के काल में आए थे ये लूटने वगैरह। ये देखिए चंगेज खान या गेंगिस, सॉरी ये गेंगिस खान अटैक किया था चंगेज खान, तो ये ओरिजिनल नाम गेंगिस खान या चंगेज खान इसका तो ये है आपको तेमुचिन उसका नाम था, तेमुजिन या तेमुचिन, ठीक है। ये गेंगिस खान चंगेज खान ही है और तेरह सौ अंठानवे में तैमूर का ये चंगेज खान के बाद अटैक होता है। ये बारह सौ इक्कीस में ये करता है इल्तुतमिश के समय में, और इसका नसरुद्दीन महमूद के समय में तैमूर वाला ये होता है। Iltutmish appointed is first Subedar in Bihar, Bihar में मलिक ज्ञानी को इसने पहला सूबेदार नियुक्त किया था इल्तुतमिश ने। ये बीपीएससी का थोड़ा सा स्टेट स्पेसिफिक हो गया, ठीक है। Who was behind the ये डिथ्रोनिंग ऑफ रजिया बेगम, तो टर्किश लोग जो थे उन्हीं के द्वारा ये रजिया सुल्तान को मतलब कि शासन से उखाड़ फेंका गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं Razia Begum the leadership governor Bathinda के जो गवर्नर थे उसके मतलब कि रजिया सुल्तान के अगेंस्ट में जो विद्रोह बना तो ये भटिंडा के जो गवर्नर थे उसके लीडरशिप में, और मलिक अल्तुनिया ये थे वहाँ के भटिंडा के गवर्नर, और उसको पावर से हटा दिए, तो अल्तुनिया का नाम याद रखिएगा। Full name of Sultan of Delhi Balban was, Balban का पूरा नाम गयासुद्दीन बलबन था। यहाँ पे देख सकते हैं गयासुद्दीन बलबन, और ये देख सकते हैं ये बलबन रक्त और लौ की नीति लाएगा, सीधा और पैबोस लाएगा, नौरोज फेस्टिवल लाएगा, ये सब आप लोग पढ़ने का प्रयास करेगा। Which Sultan of Delhi is said to have followed by the policy of blood and iron, रक्त और लौ की नीति यही बलबन लेकर आएगा। देखिए उसके अकॉर्डिंग बोला जाता है कि सुल्तान एक गॉड का रिप्रेजेंटेटिव है, ये नियामत एक खुदाई के नाम से बोलता था, और पैगंबर के बाद ये राजा ही आता है ये बोलता था।
Was first Muslim ruler to formulate the theory of kingship, ठीक है, किंगशिप का थ्योरी लाने वाला, और theory of divine right of the king, मतलब कि दैवीय अधिकार है राजा के पास, तो जैसे कि मतलब देवताओं से कंपेयर करने लगता था, तो यही है बलबन। तो रक्त और लौ की नीति, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये सब पैगंबर के बाद इसका स्थान आता है, वो बोलता था। Which Delhi Sultanate is known as adopting the blood and iron policy, same repeat question है। तो इस तरह से आप लोग घटना चक्र लगाएगा तो फायदा होगा। तो ये बलबन ही है। और यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है, असर्शन और रीजन। यहाँ पे देखिए पढ़िए, Balban made his government firm stable and centralise all authority in his hand. तो सेंट्रलाइज तो करता था, ये बात तो मतलब कि बहुत हद तक सही है। और he wanted to protect north west frontier against Mongol invasion. तो क्या ये सेंट्रलाइज इसलिए करना चाहता था कि मंगोल का इन्वेजन नहीं हो? तो ये बात नहीं है। सेंट्रलाइज इसलिए करना चाहता था कि उसको हाथ में पावर है तो देश के अंदर में कोई विद्रोह वगैरह ये सब नहीं करे, तो ये मंगोल इन्वेजन का उतना मतलब कि चलते ये सेंट्रलाइज नहीं करना चाहता था। तो पहला सॉरी ये प्रोटेक्ट तो करना चाहता था, लेकिन प्रोटेक्ट ऐसा नहीं है कि प्रोटेक्ट करने के चलते ये जो है आपको अथॉरिटी को सेंट्रल बनाना चाहता था, ये नहीं है। दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, एक्सप्लेनेशन नहीं है, इसको थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा, समझने का प्रयास करिएगा, बन जाएगा। After consolidating his power Balban कौन सा टाइटल एज्यूम किया है? जिल्ले इलाही, तो जिल्ले इलाही याद रखिएगा। नियामत खुदाई, ये रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गॉड जो बोलते हैं वही चीज़ है, ये इमेज ऑफ गॉड जिल्ले इलाही का बात। देखिए ये बोलता था कि जो सुल्तान का पोजीशन ऑटोक्रेसी है, ऑटोक्रेटिक टाइप का है। देखिए इस पर सीसेट को लेकर यूपीएससी जिसे ऑटोक्रेटिक अपना बिहेवियर दिखा रहा है उसी तरह का ये चीज़ था। Who among the following introduce the famous Persian festival Nowruz, कौन किया मैंने शुरू में बता दिया था। बलबन था सिजदा और पैबोस को भी लाया था। ये कौन सा मतलब ये करेक्ट नहीं है बलबन के बारे में। तो देखिए ये नियामत खुदा ये जिले इलाही ये तो सही है, वो नहीं लाया था। ये क्या इख्तदारी सिस्टम लाया था तो नहीं, ये कौन लाया था? इल्तुतमिश लाया था कि कमेंट बताइएगा। पावर ऑफ तुर्काने चहलगानी खत्म किया था इल्तुतमिश को द्वारा जो चालू किया गया था, ये सही है। और ये रिवोल्ट ऑफ बंगाल को क्वेल्ट किया गया था, ये बात सही है, लेकिन बी इनकरेक्ट है। इख्तदारी सिस्टम को देखिए, Nasiruddin Mohammad gave me the title of Ulugh Khan, Ulugh Khan को भी ये बलबन को ही टाइटल दिया गया था और जिले इलाही लिया था। और देख सकते हैं यहाँ पे नियामत खुदाई, और यहाँ पे देखिए तुर्काने चहलगानी, देखिए ये ये बोलिस किया था जो कि इल्तुतमिश को द्वारा ये तुर्काने चहलगानी, ये चालीस लोगों का ग्रुप होता था, मिनिस्टर वगैरह ये सब इसमें सलाह देते थे। और यहाँ पे देख सकते हैं बिहार में तुगरिल खान मतलब कि किया गया था, बिहार का सूबेदार था इसके समय में एक रिवोल्ट, ये इसको भी याद रखिएगा बीपीएससी वाले। इख्तदारी को इल्तुतमिश लाया था, इख्तदारी और ये तुर्काने चहलगानी इल्तुतमिश याद रखिएगा, आई से ये ये ठीक है। और तुर्काने चल चलगानी को तुर्के चालीसा इस तरह का भी नाम था, ये ध्यान रखिएगा हिंदी में। Which of the following sultan has called himself the helper of a khalif in his inscription on the walls of mosque at गढ़ मुक्तेश्वर, गढ़ मुक्तेश्वर के दीवारों पर वो अपने आप को ये खलीफा का हेल्पर बोलता था, तो यही है बलबन। ये इसके नाम से भी लगेगा, ये थोड़ा सा मतलब कि ऑटोक्रेटिक टाइप का था, जिल्ले इलाही, भगवान के बाद मैं हूँ, ये रक्त और लौह की नुती, सिजदा पे बोस, मेरा चरण को चूमो, ये सब टाइप का ये इसी से रिलेटेड है, ठीक है, इसको ध्यान रखिए आप लोग। नेक्स्ट है ये खिलजी, खिलजी के जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा एस्टेब्लिश किया जाएगा बारह सौ नब्बे में। बारह सौ छः से बारह सौ नब्बे तक चला आपको गुलाम वंश, अब खिलजी वंश को देखेंगे, ठीक है। ये आप लोग थ्योरी थोड़ा सा कर लीजिएगा, फिर हम लोग ये थ्योरी देखते हैं। देखिए ये एक स्टेटमेंट है किसके द्वारा बोला गया है ये दिल्ली के सुल्तान के लिए, तो ये बताएगा when he attained kingship he was fully independent of from rules and order of Shariat. तो देखिए जब उसने राजा का मतलब कि पोस्ट ग्रहण किया तो अपने सारे शरीयत के नियम और कानूनों से मतलब कि परे था, इंडिपेंडेंट था। तो किसके बारे में बोला गया है, तो अलाउद्दीन खिलजी के बारे में बोला गया है। स्थापित कौन किया है, जलालुद्दीन खिलजी, लेकिन सबसे ज़्यादा शासक अच्छा बोलेगा ये अलाउद्दीन खिलजी। बहुत ही रिफॉर्म लाएगा, मार्केट रिफॉर्म लाएगा, आपको पीडीएस सिस्टम लाएगा, ये आपको मार्केट में रिफॉर्म बहुत सारा चीज़ लेकर आएगा। आगे देखते हैं हम लोग, देखिए ये आप लोग पढ़ सकते हैं किसने बोला था इस चीज़ के बारे में, जियाउद्दीन बर्नी जो है, बर्नी, इसने बोला था ये अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कि शरीयत के नियमों से परे है। Which dynasty of Delhi Sultanate rule for shortest period, मतलब सबसे कम समय के लिए कौन शासन करेगा। तो देखिए खिलजी मतलब मार के इसको मतलब ये समझिए कि खिल्ली उड़ा रहा है लोग मारपीट के, तो ये सबसे कम तक खिलजी ही शासन करेगा। और सबसे ज़्यादा तक कौन करेगा, तो देखिए तुगलक, लक जिसका अच्छा रहेगा वही करेगा। तो तुगलक वंश में आएंगे तो सबसे ज़्यादा शासन वही देख लेंगे। तो ये सारा कौन कौन शासन किया है वो सब देख लीजिएगा। Which sultan wanted to launch a new religion but ulema opposed the move. तो देखिए यहाँ पे लेकिन उलेमा लोग उसको विरोध करते थे, एक नया धर्म लेकर आना चाहता था, तो अलाउद्दीन खिलजी ही था, लेकिन ये चला नहीं पाया, लेकिन अकबर ने लाया था तो उसका भी उतना अच्छा नहीं लाया, लेकिन लाने का प्रयास किया था। Which sultan of Delhi assumed the title of Alexander the Great, मतलब कि सिकंदर महान जिसे टाइटल किसने लिया था, तो अलाउद्दीन खिलजी ने ही ये अपना टाइटल लिया था। और मंगोल के देखिए Alauddin Khilji died fighting against Mongol, Mongol के कौन सा आर्मी कमांडर था अलाउद्दीन खिलजी का जो कि मंगोल के विरुद्ध लड़ते लड़ते मारा गया, तो जफर खान था, इसको याद रखिए। आगे एक आपको कुलिच खान या कुछ मिलेगा उसको भी देखेंगे हम लोग। जफर खान मारा गया था ये लड़ते लड़ते, तो अलाउद्दीन खिलजी का एक ये था आर्मी कमांडर था और मंगोल से लड़ते मारा गया था। पद्मिनी ये अलाउद्दीन के विजय से मतलब कि चित्तौड़ विजय जो होता है उसे एसोसिएटेड है, तो ये किसकी पत्नी थी, राजा रतन सिंह की, सॉरी राणा रतन सिंह की। तो यही जो जौहर हुआ था और जो मूवी भी बना है रानी पद्मावती, वही वाला सब चीज़ है, आप लोग भी जानते होंगे, ठीक है। पद्मावत, पद्मावती ये सब चीज़ अलाउद्दीन खिलजी के समय में, तो ये इसका मतलब कि दाग ही बोला जाएगा एक तरह से।
तो देखिए यहाँ पे एक असर्शन और रीजनिंग वाला क्वेश्चन है। यहाँ पे है आपका Alauddin Deccan expedition were financial venture. तो क्या अलाउद्दीन का जो दक्कन का मतलब कि जो चलाया गया था एक्सपीडिशन, तो उसमें मतलब कि फाइनेंशियल वेंचर मतलब कि उसमें प्रॉब्लम देखा गया क्या इसके बारे में। और दूसरा आपको रीजन दिया गया, देखिए असर्शन के बाद रीजन क्या हुआ, दक्कन स्टेट को एनेक्स करना चाहता था, एनेक्स मतलब उसको कैप्चर करना चाहता था क्या। तो देखिए ये जो है दक्कन वाले राज को नहीं हड़पना चाहता था, ये कैप्चर नहीं करना चाहता था, ये स्टेटमेंट रीजन जो है गलत है। तो जैसे ही ये आप आर फॉल्स करिएगा तो सी एस आंसर हो जाएगा, ये वाला ट्रू है तो इसको ध्यान रखिएगा, इसको पढ़ सकते हैं आप लोग। देखिए उसका लालच जब तो the greed of wealth and lust of pride encourage Alauddin Khilji to attack the state of south. South में जो मंदिर था उसमें बहुत सारा धन रहता था, तो वो सब लालच को लेकर ये अलाउद्दीन खिलजी बहुत ज़्यादा अटैक करता था, ये आप देख सकते हैं तो इस चीज़ को। तो लेकिन ये उसमें केवल धन को लूटना चाहता था, ये वहाँ पे अपना मतलब कि स्थापित नहीं करना चाहता था। उसी तरह से एक और था जिसमें कि हम लोग ऊपर देखे थे कि मोहम्मद गोरी, ये मोहम्मद सॉरी मोहम्मद गजनी क्या स्थापना करना चाहता था, तो वो भी मतलब कि गलत स्टेटमेंट था, असर्शन रीजन वाला आप लोग देख सकते हैं। देखिए who was the ruler of Devagiri at the time of Alauddin Khilji invasion. तो अलाउद्दीन खिलजी का जब ये आक्रमण हुआ उस समय आपको देवगिरी का राजा कौन था, तो ये बहुत ही बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है, देख सकते हैं। बीपीएससी ये 2005 में आया, बीपीएससी एक 2011 में आया, रामचंद्र देव है। ये यूपीपीसीएस में आपको मैच इन द फॉलोइंग में भी आपको मिल जाएगा ये क्वेश्चन। देखिए आगे ये पढ़ सकते हैं, देवगिरी के शासक रामचंद्र देव। इस तरह के देव लोग जो भी आएंगे ये उस समय कहोगे देवगिरी के शासक। देखिए यहाँ पे और है रामचंद्र, ये Malik Kafur looted Devagiri and took Ramchandra Dev including relative to Delhi, ये सब देख सकते हैं। और ये वाला मैप अब नहीं आता है, लेकिन ये देख सकते हैं कि कौन सा इस रूट से मतलब आया था, अलाउद्दीन खिलजी ही होगा, सॉरी मलिक काफूर होगा। Commander Malik Kafur during his victory of south during Sultan period. तो उस समय ये साउथ में जब अटैक करना वगैरह था तो जीतने ये गया था Malik Kafur. Alauddin Khilji found Malik Kafur during his victory of Gujarat. तो थाउजेंड दिनार काफूर भी बोला जाता है, ये आगे क्वेश्चन में मिलेगा, ये मलिक काफूर को थाउजेंड दिनार काफूर बोला जाता है, थाउजेंड हज़ार दिनारी इसको बोलते हैं हिंदी में। Whose army was defeated by the army of Kakatiya ruler in तेरह सौ तीन एट वारंगल। तो अलाउद्दीन खिलजी का आर्मी डिफीटेड हुआ काकतीय रूलर के द्वारा वारंगल में। तो देख सकते हैं ये अलाउद्दीन का जो अटेम्प्ट था कंकर करना वारंगल को, एक डिजास्टर के रूप में तब्दील हो गया। काकतीय डायनेस्टी के जो राजा थे ये प्रताप रुद्र, वो यहाँ पे हरा दिए अलाउद्दीन के आर्मी को, और फखरुद्दीन जूना को यहाँ पे और मलिक छज्जू को डिफीट का सामना करना पड़ा। During the reign of which sultan was the Khalsa land developed and large, सबसे ज़्यादा मतलब कि स्केल पे पैमाने पर देखा जाए तो खालिसा भूमि का मतलब कि ज़्यादा बढ़ावा का देखने को मिला अलाउद्दीन खिलजी के समय में ही ये खालिसा भूमि ज़्यादा बड़ा ठीक है, अब देखिए यहाँ पे अगर देखिएगा the sultan who is said to have raised the land revenue to one half of the product produce, तो जितना प्रोड्यूस आप कर रहे हैं उसका पचास परसेंट तक आपको लैंड रेवेन्यू के रूप में देना पड़ेगा। तो ये जो चीज़ है ना अलाउद्दीन खिलजी के ही समय में था, तो यहाँ पे वन मतलब कि हाफ यहाँ पे लैंड रेवेन्यू खराज जिसको बोला जाता था ये कर लिया। लैंड का और सब खुम्स ये सब किस में होता था ये सब आप लोग पढ़ लीजिएगा। ठीक है, सुल्तान जिसने कि लैंड रेवेन्यू को फिफ्टी परसेंट कर दिया, सेम क्वेश्चन रिपीटेड है, मोहम्मद बिन ये अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक भी किया था, तो इस तरह का ऑप्शन आएगा तो आप ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पे दो तीन ये स्टेटमेंट है, इसको अच्छे से पढ़िएगा, यूपीएससी का क्वेश्चन होगा। अलाउद्दीन खिलजी के समय में ही collected revenue by measuring the cultivated land, तो आई थिंक ये सही होना चाहिए कि वो जो खेती का जो लैंड था उसको मेजर करके ही ये रेवेन्यू लेता था, और रेवेन्यू मेजर को इंटायर एम्पायर में क्या इन्फोर्स किया, तो इसको ध्यान रखिए, इंटायर मतलब पूरा साम्राज्य में। He abolish the power power of provincial governor, तो दूसरा स्टेटमेंट को आप देख लीजिए, इंटायर में स्थापित नहीं कर किया था उसने रेवेन्यू मेजर को, तो ये दो स्टेटमेंट इनकरेक्ट करिए, दो कट किया, दो कट किया, दो कट किया, आंसर निकल गया। तो ये यूपीएससी में पहले इस तरह का क्वेश्चन बन जाता था लगान सिस्टम जो है ये अलाउद्दीन खिलजी का, लेकिन अब जो क्वेश्चन है ना ये दो हज़ार तेईस में आप लोग भी देख लीजिए, एलिमिनेशन को एलिमिनेट कर दिया यूपीएससी ने, तो अच्छे से आप नॉलेज को लीजिए, ये सब पढ़ लीजिएगा आप लोग। ज़्यादा टाइम हम लोग के पास नहीं है और आप लोग का भी टाइम बचे, इसलिए थोड़ा सा आप लोग इस तरह से रीडिंग करिएगा, हम लोग ये दे रहे हैं आप लोगों के लिए। तो वीडियो को पॉज कर करके आंसर बनाने का प्रयास करिएगा, ये डायरेक्ट आंसर मत देखिएगा। Alauddin Khilji introduce price control in Delhi, तो सही है, मार्केट रिफॉर्म लाया, प्राइस कंट्रोल भी लाया था, लेकिन he wanted to pay lower wage to the artisan building his palace in Delhi, लेकिन ऐसा था क्या क्या वो अपना जो दरबार में जो लोग कलाकार थे उनको कम पैसा देना चाहता था, लेकिन ये बात गलत है, वो ऐसा नहीं चाहता था। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, ये पढ़ लीजिएगा, आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए कहीं ना कहीं बुक्स आप लोग पढ़े होंगे एन या आप मान लीजिए कोई भी, तो वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा सारे कंसेप्ट को, कौन सा या नोट्स कोई फॉलो किया हो तो या किसी का लेक्चर देखा हो तो। किस किस सुल्तान ने मार्केट रिफॉर्म लाया था, तो यही अलाउद्दीन खिलजी ये मार्केट में बहुत ज़्यादा रिफॉर्म लेकर आया था कैटल को बेचने वगैरह को लेकर। तो Muslim ruler enforce a strict price control system, तो यही है, ये आपको अलाउद्दीन खिलजी है प्राइस कंट्रोल सिस्टम भी लेकर आया था। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इसने पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को भी लेकर आया था। ठीक है, दाग सिस्टम को भी आई थिंक इसने लाया था, आगे देखिएगा। फिफ्टी परसेंट तो किया ही था ये लैंड रेवेन्यू को देख सकते हैं। अलाउद्दीन खिलजी का जो अटेम्प्ट था मार्केट प्राइस को कंट्रोल करने के लिए, तो attempt of Alauddin Khilji to control the market price, तो ये था, ये आपको क्यों किया गया था, attempt of Alauddin Khilji control market price को मतलब कि कंट्रोल करने के लिए, तो ये क्या चाहते थे, तो यहाँ देखिए, तो मतलब कि क्या रहा ये उसका अटेम्प्ट, तो ये मार्केट को कंट्रोल को अच्छे से कर पाए थे, सक्सेसफुल थे, ये तो कॉमन सेंस में बन जाएगा। देख सकते हैं ग्रेन मार्केट, मंडी, मंडी के लिए जो अभी हम लोग एपीएमसी देखते हैं, तो एग्रीकल्चर प्राइस ये मंडी वाला, तो ये सब उस समय भी कोऑपरेटिव चलाते थे। क्लॉथ ग्रोसरी का मार्केट को भी, शुगर का, ड्राई फ्रूट, बटर ऑयल सबके लिए ये मार्केट रिफॉर्म लेकर आए थे। हॉर्स और स्लेब कैटल सभी के लिए लाए थे।
ठीक है, ये पढ़ लिया। मार्केट कंट्रोल सिस्टम और इंट्रोड्यूस है अलाउद्दीन खिलजी, सेम रिपीटेड है। Which one of the following kings of the medieval India began the public distribution system, Alauddin Khilji, बार बार रिपीटेड हो गया। तो यहाँ पे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम तो अलाउद्दीन खिलजी। कौन थे जो कि घर और होम टैक्स, गृह कर, ठीक है, ये लाए थे, तो ये अलाउद्दीन खिलजी लाए थे। यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं। हाउस पे लगाया जाता था, मतलब कि जो झोपड़ी बना रहे हैं, घर बना रहे हैं उसके लिए। ग्रेजिंग टैक्स भी लाए थे, चराई कर, ये अगर जानवर को चरा रहे हैं तो। What was the boundary between the Delhi Sultanate and Mongol during the period of Alauddin Khilji after तेरह सौ छः एडी? तो दिल्ली सल्तनत का और मंगोल का कहाँ पे मतलब कि बाउंड्री टच करता था, मतलब मान लीजिए कि इस साइड दिल्ली सल्तनत के ये राजा हैं तो उस साइड में आपको ये आपको मंगोल है, तो ये आपको रावी नदी उसके बीच में ये आपको बाउंड्री बनाता था, तो इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। कौन सा ऐसा दिल्ली का सुल्तान था जो कि एक स्पेशल आर्मी बनाया था अपने बाउंड्री को प्रोटेक्ट करने के लिए, एक तरह से समझिए कि ये बाउंड्री फोर्स क्रिएट करने के लिए, जो जैसे कि आपको बॉर्डर पे हम लोग लगाते हैं ना फोर्स, उस तरह से लगाता था, अलाउद्दीन खिलजी था। और यहाँ पे देख सकते हैं कौन सा सुल्तान था जो कि अपने आप को खलीफा के रूप में डिक्लेयर किया था, तो ये अलाउद्दीन खिलजी था। सॉरी, ये अलाउद्दीन खिलजी नहीं, मुबारक खिलजी था, ठीक है, अपने आप को खलीफा बोलता था मुबारक खिलजी, इसको ध्यान रखिएगा आप लोग। यहाँ देख सकते हैं अलाउद्दीन खिलजी का जब डेथ हुआ तो कुतुबुद्दीन मुबारक शाह और मुबारक खिलजी ये मलिक कपूर के द्वारा इम्प्रिजनमेंट किया गया, मतलब कि उनको जेल में डाल दिया गया और वो बाद में शासन को संभालते हैं जेल से निकलने के बाद, तो उसने टाइटल लिया अल ईमान खिलाफत उल्लेह, ठीक है, तो वो खलीफा को अपने आप को बताते थे इस तरह से। तुगलक डायनेस्टी का देखिएगा तो गयासुद्दीन तुगलक जो है इसको गाजी मलिक भी बोला जाता है, यहीं इसका स्थापना किया है। इसके आगे आपको जलालुद्दीन ये मलिक गजनी ये सब आपको देखने को मिलेगा। तो तुगलक का हम लोग बताया था सबसे ज़्यादा समय तक शासन किया था, तो इसको ध्यान रखिएगा। Who among the following generals of Alauddin Khilji ultimately became the first sultan of Tughlaq dynasty? तो ये जो अलाउद्दीन खिलजी का ही ये आपको क्या बोलते हैं जनरल था, तो कौन था? गाजी मलिक था, जो कि गयासुद्दीन तुगलक के नाम से जाना जाता है। तो ये अलाउद्दीन का कमांडर था, देख सकते हैं। ये गवर्नर ऑफ देपालपुर बना था, ये वो फेमस हुआ था मलिक गाजी के रूप में। दिल्ली को ये थ्रोन को मतलब कि सत्ता को संभाला, देख सकते हैं। खुसरू शाह को मारकर गा, गाजी बेग तुगलक और गाजी तुगलक के नाम से यह स्थापित किया तुगलक डायनेस्टी को। गाजी मलिक किस वंश को स्थापित करता है? तो तुगलक को, तुगलक वंश। दिल्ली का कौन सुल्तान था जो कि हिंदू गॉड्स एंड गॉडेस को वर्शिप इन रॉयल अपने मतलब कि राज दरबार में पूजा भी करवाता था, तो कौन था दोस्तों जल्दी से बताइए। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो ये नसरुद्दीन खुसरो शाह था। इसको अपने मतलब कि हिंदू से रिलेटेड आप उसको रिलेट कर सकते हैं थोड़ा सा, मतलब कि हिंदू गॉड गॉड्स को अपने दरबार में पूजा करवाता था। सुल्तान ऑफ विच सेकुलर बोल सकते हैं। Sultan of which dynasty rule the country for longest period, तो मैंने बताया तुगलक लक अच्छा है और खिलजी उनका खिल्ली उड़ा रहे हैं, वो हार गए थे जल्दी से, मतलब उनका शासन खत्म हो गया।
The most learned ruler of Delhi Sultanate who was the well versed in various branches of learning including astronomy, mathematics and medicine was. तो कौन था ऐसा रूलर जो कि इतना ज़्यादा मतलब कि एस्ट्रोनॉमी में भी, मैथमेटिक्स में भी और मेडिसिन वगैरह में भी जानकारी रखता था? तो ये था मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक पगला बादशाह है क्या? कमेंट में बताइएगा। और ये एस्ट्रोनॉमी, मैथमेटिक्स, मेडिकल साइंस में बहुत ज़्यादा जानकारी था। और अमीर कोही किसने बनाया था? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक ने ही बनाया था। एक दीवाने कोही या दीवाने अमीर कोही बनाया था। एग्रीकल्चर से रिलेटेड डिपार्टमेंट था, तो क्रॉप्स वगैरह को ध्यान रखा जाता था खेती से रिलेटेड। दीवाने उमर को ही ये कौन था? तो ये अभी आपको मोहम्मद बिन तुगलक अभी देखे बार बार रिपीटेड क्वेश्चन। दीवाने उमर को ही एग्रीकल्चर से रिलेटेड क्रॉप्स वगैरह। We Sultan of Delhi है सेपरेट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो कि रोटेशन ऑफ क्रॉप्स को, तो वही चीज़ है मोहम्मद बिन तुगलक। दीवाने को ही तो किसके द्वारा? मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। इस कैपिटल फ्रॉम दिल्ली से कहाँ ले गया था? तो ये दौलताबाद में। देखिए मोहम्मद बिन तुगलक ये दौलताबाद में ले जाएगा, इसको अच्छा से याद रखिएगा। देवगिरी में है और आई थिंक हम लोगों ने ऊपर देखा था देवगिरी का साथ रामचंद्र देव वगैरह, आप लोग रिलेट कर पा रहे होंगे तो ये चीज़ है। The transfer of capital from Delhi to Daulatabad किसके द्वारा? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक। इसीलिए इसको पगला बादशाह, इसका कुछ एक्सपीडिशन था जो एक्सपेरिमेंट था फेल हो गया। ये राजधानी चेंज करना या पैसा को चांदी से ये रिप्लेस करना था सिक्का को, तो लोग चांदी को ही जमा करने लगा था ये सब, और ये अटैक भी किया था वहाँ भी फेल हो गया था। First time token currency was introduced in India by, तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा किया गया था टोकन करेंसी। ईरान, इंडिया में इसके द्वारा और ईरान में किया गया था कैरावत खान के द्वारा। ये आप लोग थोड़ा सा पढ़ लेंगे तो और अच्छा हो जाएगा। First sultan to introduce token currency, तो यही है मोहम्मद बिन तुगलक। यहाँ पे असर्शन रीजन दिया हुआ है, Muhammad bin Tughlaq issued a new gold coin which was called dinar by Ibn Battuta. तो दिनार तो उसको बोला गया, ये सही है, क्या गोल्ड का था ये आप कमेंट बताइए। Muhammad bin Tughlaq wanted to issue token currency in gold coin to promote trade with West Asian and North African country. तो ये ट्रेड को तो बढ़ावा देना चाहता था, लेकिन क्या वेस्ट एशिया और नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री को देना चाहता था? नॉर्थ अफ्रीका समझ रहे हैं ऊपर वाला, तो ये आप लोग कमेंट बताइए। पहला तो स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट है। तो यहाँ देखिए पहला करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट है। देखिए ये जो है वेस्ट एशिया और नॉर्थ अफ्रीका कंट्री के साथ ट्रेड को बढ़ावा नहीं देना चाहता था, ठीक है। इब्न बतूता का तो दीनार बोला गया था, गोल्ड कॉइन जारी किया था। तो ये देखिए थोड़ा सा स्टेटमेंट चेंज करके पूछा जाता है, तो ये सब आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये यूपीएससी का क्वेश्चन है। इस तरह से असर्शन रीजन अब फिर से 2023 में चालू हो गया, तो इस तरह का प्रैक्टिस करिए। The scheme of token currency of Muhammad Tughlaq proved unsuccessful, तो सही है, टोकन करेंसी ये अनसक्सेसफुल हो गया, इसलिए इसको पगला बादशाह ये सब एक्सपेरिमेंट फेल हो रहा था। Muhammad Tughlaq did not have the proper control over currency issue, सही है, इसका कंट्रोल नहीं रहा तो इसलिए ये फेल भी हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्सप्लेनेशन भी करेक्ट है और रीजन भी करेक्ट है। और ये क्या है कि या जैसे कि राजधानी चेंज किया तो सारे लोगों को वो दिल्ली से अपना दौलताबाद शिफ्ट करने लगा, तो इससे क्या हुआ ना कि साउथ में लोग जाने लगे तो बहुत लोग डेथ हो गए, बहुत लोग को इशू हुआ जाने आने शिफ्ट करने में, तो इसलिए भी पगला बसा है। इब्न बतूता जो कि मूरिस मोरक्को का ट्रेवलर था, ये किसके समय में आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के काल में आया था, इब्न बतूता पहन के जूता। तो ये पगला बादशाह के समय में है, तो देख लीजिए, ये चीज़ याद रखिएगा। रियाला बुक लिखा था। Medieval travel and writer writer Ibn Battuta किस कंट्री से रिलेटेड है? तो मोरक्को से है ये मुरिस। इब्न बतूता किसके समय में आया था? मोहम्मद बिन तुगलक के काल में। और किसने डिटेल डिस्क्रिप्शन दिया पोस्टल सिस्टम, मतलब कि ये आपको जो आपका डाक सेवा है उसके बारे में, तो सल्तनत पीरियड में, तो अभी इब्न बतूता ने दिया, मोहम्मद बिन तुगलक के काल में आया था, मोरक्को का रहने वाला था। First Sultan of Delhi participated in the public celebration of Holi, Holi में भी पार्टिसिपेट किए थे, तो यही है मोहम्मद बिन तुगलक पगला बादशाह। तो कुछ अजीब अजीब काम करता था, तो ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ पे है आपका किसके डेट पे मुस्लिम रूलर एक हिस्टोरियन ने बोला था कि king was freed from his people and they are free from their king, मतलब कि जो राजा है उसको प्रजा से मुक्ति मिली और प्रजा को राजा से मुक्ति मिली। ये जो है मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में बोला गया, किसने बोला है इसको भी याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। तो ये देख सकते हैं रिवोल्ट गुजरात में हो रहा था, तो ये तागी के द्वारा। तो यहाँ पे आपको तागी को Sultan move to Sindh to kill Taghi, Sultan fell sick और बीमार पड़ गया और मर गया। और उसी समय बदायूनी ने बोला था, बदायूं, बदायूनी, इसको याद रखिएगा। वही सेम चीज़ है मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में बोला गया है। Which of the following sultan provided employment to the unemployed, तो बेरोजगारों को रोजगार देने के लिए एक ये <coughs> डिपार्टमेंट बनाया था, दीवाने कुछ करके नाम था, बंदगान तो स्लेब के लिए था और एम्प्लॉयड के लिए क्या था आप लोग बताइए। दारुल सफाई हॉस्पिटल था, ये फिरोज शाह तुगलक के द्वारा लाया गया था। इन्होंने फल की क्वालिटी के लिए भी बहुत काम किए हैं, बहुत सारा सबसे ज़्यादा गुलाम था, नहरों का सबसे ज़्यादा जाल इन्हीं के द्वारा बिछाया गया, ये याद रखिएगा। और सबसे पहले नहरों का जाल किसने चालू किया ये बताइए, मतलब कि नहर का बनाने का क्या गयासुद्दीन तुगलक था, कमेंट में जल्दी से बताइए। सुल्तान ऑफ दिल्ली कौन था जिसने कि एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज अनएम्प्लॉयड के लिए किया, सेम क्वेश्चन है, ये फिरोज शाह तुगलक है। ठीक है दोस्तों, यहाँ देखिए चैरिटी और आल्म्स इस्टेब्लिश किया जिसको कि दीवाने खैरात बोला जाता है, तो ये फिरोज शाह तुगलक है, इसने दीवाने खैरात बनाया ताकि गरीब मुस्लिमों को या जो ऑर्फेन है, जो वीमेन है, विडो है, उसको मैरिज मुस्लिम गर्ल्स को, पुअर मुस्लिम गर्ल को सहायता दिया जा सके। कौन सा ऐसा सुल्तान है जो कि सबसे ज़्यादा उसके काल में ये गुलाम थे, तो फिरोज शाह तुगलक था। ये दीवाने बंदगान भी रखा था, उसको ये स्लेब का डिपार्टमेंट बोला जाता है। ये करेक्ट है किस मिडिवल इंडिया रूलर के बारे में देखिए, तो डिपार्टमेंट ऑफ स्लेब ये दीवाने बंदगान तो फिरोज शाह तुगलक था, ये सब गलत है, तो ये सही है, इसको ध्यान रखिएगा। बलबन का यहाँ पे आर्मी डिपार्टमेंट दीवाने अर्ज था। और यहाँ आप देख सकते हैं ये ब्रांडिंग सिस्टम अलाउद्दीन खिलजी लाया था ना, देख लीजिएगा। देखिए पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट पीडब्ल्यूडी किसने लाया था, तो ये एक था पीडीएस, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, तो वो था आपको अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो अनाज वगैरह बांटने का है मार्केट रिफॉर्म हो। और पीडब्ल्यूडी जैसे सीपीडब्ल्यूडी ये काम होता है ये कंस्ट्रक्शन का, तो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा लाया गया था। आप लोग बताइए जौनपुर, हिसार, आपको फिरोजाबाद, फतेहाबाद, ये सब किसके द्वारा बनाया गया है? दीवान वजारत किसके द्वारा है? दिल्ली सुल्तान कौन था जिसने कि ये बिगेस्ट नेटवर्क कैनाल का बनाया? तो ये फिरोज शाह तुगलक ही था। कौन सा है जो मैक्सिमम नंबर ऑफ कैनाल बनाया? तो फिरोज शाह तुगलक ही है। और यहाँ कैनाल को डिगिंग करने के लिए एग्रीकल्चर के लिए एक, एक किसने इस चीज़ को चालू किया? तो ये गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा ये चालू किया गया था, ठीक है। कैनाल को डिगिंग करने का काम शुरुआत किया गया था, लेकिन सबसे ज़्यादा फिरोज शाह तुगलक किया था। फर्स्ट सुल्तान दिल्ली का कौन था जिसने हक के सर्व यानी कि इरिगेशन टैक्स सिंचाई कर लगाया था? तो ये फिरोज शाह तुगलक ही होगा। देखिए हक के सर्व ये सिंचाई कर ये भी याद रखिएगा, सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने इसको भी याद रखिएगा। ब्राह्मणों पर जजिया ला दिया था, तो ये फिरोज शाह तुगलक ही है, इसको याद रखिएगा। ब्राह्मण पे पहले नहीं होता था, इसने ला दिया था, इसको ध्यान रखना है। आगे जाके आपको अकबर हटाएंगे, फिर आपको औरंगजेब लेकर आएंगे, तो सबको याद रखना है। इंटर-, ये इंटर रिलेट करिएगा। दिल्ली का कौन सुल्तान था जिसने क्वालिटी ऑफ फ्रूट को, ये मैंने पहले ही बता दिया था, फिरोज शाह तुगलक था, ठीक है। Who brought the two Ashoka pillar, एक टोपरा से और एक यहाँ पे आपको मेरठ से, दो जो अशोका का पिलर था उसको दिल्ली में लाया था, ये फिरोज शाह तुगलक ही था। कहाँ से लाया था? टोपरा से। तो ये टोपरा कहाँ पे है? तो ये आपको अम्बाला डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। ये मेरठ तो आप लोग जानते होंगे। Which sultan of Delhi brought Ashoka pillar to Delhi? Firoz Shah Tughlaq. कौन सा सुल्तान था जिसने ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट भी बनाया था, मतलब अनुवाद विभाग, ताकि जो दो कम्युनिटीज़ है, मान लीजिए हिंदू है, मुस्लिम है, अरबिक में कोई लिख रहा है किसी में, तो वो आइडिया को बेहतर तरीके से समझ सके, तो फिरोज शाह तुगलक ही था। First India ruler to organise Hajj pilgrimage from the state exchequer, exchequer sorry, मतलब कि स्टेट के खर्च पे हज जो यात्रा है उसको ऑर्गेनाइज कराया, तो ये फिरोज शाह तुगलक था। ये बहुत बड़ा मतलब कि इसका ये माना जाएगा, उसको याद रखिएगा। दारुल सफ़ा ये एक तरह का खैराती हॉस्पिटल था, इसको ध्यान रखिएगा। तुगलक डायनेस्टी का कौन रूलर था जो कि लास्ट रूलर रहा, तो ये नसरुद्दीन महमूद था। समझिए इसके समय में ही तैमूर का अटैक हुआ है क्या, मैंने बार बार आपको नाम बता रहा था जहाँ तक मुझे, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तेरह सौ अंठानवे में देखिए यहाँ पे तैमूर का अटैक होता है, ये नासिरुद्दीन महमूद के समय में, और इल्तुतमिश के समय में चंगेज खान। ये तैमूर इन्वेड इंडिया को कब करता है, किसके समय में? नासिरुद्दीन महमूद, ये इसमें ऑप्शन नहीं है इसलिए ये गलत है क्वेश्चन है। तैमूर कब अटैक करता है? तेरह सौ अंठानवे में। ये इस तरह का मैचिंग करके यूपीएससी दो हज़ार बाईस या तेईस में भी पूछा हुआ है, तीन चार क्वेश्चन दिया होता है, आप लोग दो भी याद मैच करा लेते हैं। इस तरह से ये चीज़ कुछ हिस्ट्री में रटने वाला भी रटना ही पड़ेगा। कौन सा डायनेस्टी है जो कि इंडिया पे रूल किया तैमूर के इन्वेजन के समय में? तो ये महमूद था और कौन था? तो फिरोज शाह तुगलक के बाद आया था, तो तुगलक डायनेस्टी होगा ना, sorry Sayyid, sorry which one of the following dynasty ruled over India after, उसके बाद सैयद डायनेस्टी रूल करेगा तेरह सौ अंठानवे के बाद। तो ये दिल्ली सल्तनत को ख़त्म कर देता है और तुगलक डायनेस्टी को ख़त्म करता है। उसके बाद देखिए नसीरुद्दीन महमूद मर जाता है ना, तो दौलत खान न्यू सुल्तान बनता है, ठीक है, और खिज्र खान उसको डिफीट करके और ये सैयद डायनेस्टी का स्थापना करता है। ये चार लोगों का नाम दिया है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सजाना है। तो फिरोज शाह तुगलक है, बाद कौन आएगा, रुकुद्दीन और आलम शाह। ये थोड़ा सा अजीब नाम है, लेकिन अगर याद हो जाए तो याद करने का प्रयास करिएगा। रुकनुद्दीन बारह सौ छत्तीस में और तेरह सौ बीस के आसपास मुबारक खान, फिरोज शाह तुगलक बाद में आता है, आलम शाह उसके भी बाद में आता है। तो ये थोड़ा सा याद करने का प्रयास करिएगा, फैक्चुअल एकदम। आईने Mulk Multani did not serve under which of the following ruler rulers, किसके समय में आईने मुल मुल्क मुल्तानी ने सर्व नहीं किया था? तो ज़्यादा लोगों के समय में सर्व किया होगा, किसके में नहीं किया था? तो इल्तुतमिश के समय में नहीं किया था, और तुगलक के काल में किया था फिरोज शाह तुगलक और मोहम्मद बिन तुगलक और अलाउद्दीन खिलजी, खिलजी के समय में किया था, लेकिन इल्तुतमिश तो पहले ही आ जाता है ना गुलाम उसके आस पास में। देखिए कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, तो यहाँ पे देखिएगा मलिक सरवार ख्वाजा जहाँ जो है मालवा के आसपास का शासक नहीं है। तो जौनपुर के सुल्तान जो है इंडिपेंडेंट इस्लामिक स्टेट है, आप देख सकते हैं सरकी डायनेस्टी के द्वारा ये रूल किया जाता है। और नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह फोर तुगलक के फॉर्मर वजीर हैं, ठीक है, उनके द्वारा ये फाउंडेड किया जाता है। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो गुल खिल टू सौ सैयद हो गया, लोधी वंश डिस्कस करते हैं, उसके बाद ये हम लोग का ओवर हो जाएगा। उसके बाद फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लेकर आएंगे, फिर हम लोग ये पूरा को एक मर्ज करके वीडियो लेकर आएंगे। तो लोधी वंश में देख सकते हैं बहलोल लोधी को हज़ार चौदह सौ इक्यावन में इसको स्थापना किया गया है और बहलोल शाह गाजी के रूप में वो अपना अति लेता है और खुतबा पढ़ता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या है, who of the following Sultanate ruler was Afghan origin. तो देखिए गुलखिल तो सौ लोधी वंश जो है ना अफगान का ये थे, तो लोधी अफगान से रिलेट करिएगा, क्यों? तो ये तैमूर जो है वही अटैक किया था, उसके बाद से अफगान ओरिजिन। देखिए यहाँ पे बाद में देखिए बाबर डिफीट करता है इब्राहिम लोधी को बैटल ऑफ पानीपत में, फिर लोधी डायनेस्टी का समाप्ति होता है और फिर मुगल वंश का चालू होता है। तो वो आगे देखेंगे हम लोग। अभी तो हम लोग दिल्ली सल्तनत देख रहे हैं, उसके बाद हम लोग देखेंगे ये आपको क्या नाम है मुगल वंश का। देखिए ये चार ऑप्शन है, तो इसमें आपको सजाना है और कौन कब शासन किया है, तो ये आप देख सकते हैं। Correct chronological order of Afghan ruler to throne of Delhi. तो देखिए यहाँ पे बहलोल खान लोधी, फिर Lodi Sikandar Shah Ibrahim Lodi. Which of the following is the correct chronological order of Afghan ruler to throne of Delhi. तो यही है बहलोल खान। देखिए आपको अभी बहलोल खान ने हम लोग बताया ना, और इब्राहिम लोधी तो सबसे लास्ट में आता है, इसी को तो हराता है ये बाबर। तो लास्ट में देख लीजिए इब्राहिम लोधी इब्राहिम है, ये खान लोधी तो होगा नहीं, लोधी सिकंदर शाह होगा नहीं, इसमें दोनों में कंफ्यूज होगा, लेकिन बहलोल खान के द्वारा इसको स्थापित किया जाता है, तो यही स्टेटमेंट करेक्ट हो जाए। यहाँ पे देखिए इस तरह का ये दिया हुआ है, तो कौन किस तरह से गया है ये तो क्वेश्चन आता नहीं है, देखिए एक बार इसको देख लीजिएगा, ये बहलोल खान जौनपुर के द्वारा ये चीज़ है। देखिए महाराणा संगा के साथ बैटल हुआ, उसमें इब्राहिम लोधी डिफीटेड, इब्राहिम लोधी को हरा दिए। कौन सा ये था? तो बैटल ऑफ खतौली का युद्ध में ये महाराणा संगा ने इब्राहिम लोधी को हराया था, पंद्रह सौ अट्ठारह में हुआ था। और यहाँ पे देख सकते हैं which of the following sultan founded a town where now stand Agra. तो यहाँ पे आगरा अब है, तो ये सिकंदर लोधी के द्वारा बनाया गया था। सॉरी मैंने ऊपर आपको I think कि फिरोज शाह तुगलक के समय में बहुत सारा बोल दिया था, तो उसको भी याद रखिएगा, जौनपुर हिसार कौन का है, फिरोजाबाद, ये सब। और और सिकंदर लोदी आगरा, और ये है, तो इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग थोड़ा सा पॉज करके पढ़ लीजिएगा वीडियो को। गुलरुखी, गुलरुखी के नाम से कौन लिखता था, ये आगे क्वेश्चन मिलेगा, आप लोग क्वेश्चन के थ्रू थ्योरी भी हम लोग समझ पाएंगे। देखिए आगरा का सिटी का फाउंडेशन किसने रखा था और making it the capital of सल्तनत, तो ये सिकंदर लोदी ही था। और यहाँ पे देखिए कौन जो है पोएम लिखता था नाम गुलरुखी के रूप में, तो ये सिकंदर लोदी ही था। आगरा सिटी को फाउंड किया गया था सिकंदर लोदी के द्वारा, और सिटी ऑफ आगरा को कौन किया था, सिकंदर लोदी, ये आंसर। ये sultan is known for having abolish the tax on grains, जो अनाज पे जो टैक्स लगाया जाता था तो उसको ख़त्म किया सिकंदर लोदी, ये याद रखिएगा, अनाज पर टैक्स को ख़त्म किया। और होम टैक्स किसने लगाया था, अलाउद्दीन खिलजी था क्या, और जजिया ब्राह्मण पर कौन लगाया था वो भी बताएगा। ये देखिए खिलजी सैयद लोदी स्लेव, आप लोग सजा दिए, ये गुलाम वंश है, गुल खिल तू सौ लो दो लास्ट में चल जाएगा, ये डी आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से ये हम लोग का कंप्लीट होता है almost. The following this was not from the slave dynasty, तो कौन स्लेव डायनेस्टी से गुलाम वंश से नहीं था, तो इल्तुतमिश तो था, बलबन नहीं था। बलबन कहाँ से था, तो जल्दी से बता दीजिए, सॉरी इब्राहिम लोदी नहीं था, बलबन भी ये आपको स्लेव डायनेस्टी का ही होगा। ये आपको जो इब्राहिम लोदी है ये आपको लोदी वंश का है, यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि इसको हराकर आपको बनते हैं कौन, ये बाबर शासक, शासन बनेंगे, शासक करेंगे। तो ये हम लोग विजयनगर अगले में देखते हैं, उसके बाद और भी चीज़ें हम लोग देखेंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, तो मिडी ये एंशिएंट हम लोगों ने पूरा डाल दिया है, पाँच छः घंटे में पूरा देख लीजिएगा जाकर। मिडिवल भी आप लोग चल रहा है, यहाँ देख सकते हैं, ये हम लोगों ने कर लिया, ये कर लिया, खिलजी कर लिया, ये कर लिया, ये कर लिया, दो सौ बीस तक कर लिया हम लोगों ने। और यहाँ पे है कितना तक, तीन सौ पच्चीस तक, सौ पेज और है। और अभी हम लोगों ने कितना कर लिया आप देख सकते हैं, एक सौ नब्बे से लेकर तो दस और तीस पेज कर लिया। और इसी तरह से दो तीन पार्ट और करके ये फिर मैराथन के रूप में हम लोग डालेंगे, Medieval History खत्म हो जाएगा। अगले वीडियो में हम लोग विजयनगर और ये पूरा दिल्ली सल्तनत का ये सब कर लेंगे भक्ति वक्ति तक, फिर मुगल एक वीडियो में और थोड़ा सा ये वाला दो तीन पार्ट में कंप्लीट कर लेंगे। मॉडर्न हिस्ट्री का हम लोगों ने डाल दिया हिस्ट्री हिंदी में और इंग्लिश में भी लेकर आने का प्रयास करेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, और आप लोग फिजिक्स वगैरह देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट में।